नमस्कार दोस्तों, हमारे हिंदी न्यूज चैनल में आपका स्वागत है, तमिलनाडू, कमल हासन और रजनीकांत की मुलाकात से शुरू हुआ कयासों का दौर, चेननई, दक्षिन भारत की राजनीती में एक बार फिर से हलचल मचने लगी है, इसकी वजह है कि अभिनेता से नेता बने दो सुपरस्तारों की मुलाकात, रविवार कोचेन नई में कमल हासन और रजनीकांत के बीच मुलाकात हुई, चर्चा है कि दोनों अभिनेता नेता एक होकर तमिलनाडू की राजनीती में कोई नया भूचाल लाने वाले हैं, हालांकि दोनों ही नेताओं से जब इस बारे में बात की गई तो उन्होंने इसे समय पर छोड़ दिया, राजनीतीक टूर पर निकले कमल, अपने राजनीतीक टूर पर निकले कमल हासन दक्षिन के सुपरस्टार से मिलने के लिए उनके घर गए, मुलाकात के बाद उन्होंने बताया कि उनकी यह मुलाकात अपचारिक थी, राजनीती का इस से कोई लेना देना नहीं था। हासन ने बताया कि उन्होंने अपने राजनीतिक टूर के बारे में उन्हें जानकारी दी उधर, तमिल सिनेमा के दो दिगजों की मुलाकात को दक्षिन मामलों के जानकार राजनीती की एक नई सुखभुगा के तोर पर देख रहे हैं, जब पत्रकारों ने रजनीकांट से इस मुलाकात के बारे में पूछा तो उन्होंने कहा, कमल हासन तमिलनाडू की जनता की सेवा करना चाहते हैं, मैं उनके बारे में प्रतना करता हूँ कि वे अपने मकसद में कामयाब रहें, उन्होंने कहा कि क कमल राजनीती में नाम या पैसे के लिए नहीं आ रहे हैं, वह तो केवल जनता की सेवा करना चाहते हैं, जब पूछा गया कि क्या दोनों महान अभिनेता इस शुभ काम के लिए एक हो सकते हैं, कमल हासन ने कहा, यह तो केवल समय ही बताएगा, और भविशे में इसकी आवनाई हो सकती हैं, दोस्तों हमारी हर न्यूज को लाइक वर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद